हेलो तो वेलकम बैक फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं लूप्स के बारे में, लूप्स क्या होते हैं और उसको हम कैसे यूज करते हैं उसके बारे में देखने वाले हैं। चलिए इस वीडियो को पाइथन के अंदर दो टाइप्स के लूप्स है, एक फॉर लूप और एक वाइल लूप। ओके, तो वाइल लूप को हम दूसरी वीडियो में देखेंगे, इसमें हम देखने वाले हैं फॉर लूप्स के बारे में। ओके, अब पहले तो ये कि लूप्स का यूज़ क्यों होता है पाइथन में। अब लूप्स का यूज़ इसीलिए होता है कि आपको कोई पर्टिकुलर वेरिएबल से या फिर कंटिन्यूअस वैल्यू को क्या करवाना होता है, प्रिंट करवाना होता है, या फिर पर्टिकुलर वेरिएबल में से कोई एक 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 करके वैल्यू आपको क्या करनी होती है, निकलवानी होती है। तो उसके लिए हम किसका यूज़ करते हैं, तो हम लूप्स का यूज़ करते हैं। तो ये चीज़ मैं आपको एग्जाम्पल के साथ दिखाता हूँ कि यहाँ पे ये देखिए, पहले तो आप कि फॉर लूप की सिंटेक्स क्या है कि फॉर आई, ओके, तो आई ये वो वेरिएबल है इन, पहले आप मैं जैसे लिखता हूँ वैसे लिखिए, ओके, फिर ए, फिर कॉलन प्रिंट आई, ओके। अब यहाँ पे हमने ए डाला है तो ए का हमने क्या बनाना पड़ेगा, वेरिएबल बनाना पड़ेगा। तो उसके लिए हम मैं अपना नाम लिख देता हूँ उसमें। अब यहाँ पे ये चीज़ देखिए कि फॉर आई, आई जो वेरिएबल है वही क्या हो रहा है, प्रिंट हो रहा है, ओके, इन ए। अब इसमें ये कह रहा है कि ये जो ए के अंदर, ए के अंदर जो वैल्यू है उसको वन बाय वन आई में डालो और वो वन बाय वन क्या करेगा, आई को प्रिंट करेगा। अब यहाँ पे मैं इसको रन करके दिखाता हूँ। ये देखिए उसने क्या किया, वन बाय वन उसको प्रिंट कर दिया। तो यही हम फॉर लूप का यूज़ करते हैं। और उसके अलावा भी हमें कोई कंटिन्यूसली टास्क परफॉर्म करना रहता है, जैसे कि हमें क्या करना है, एक से सौ तक क्या करना है, वैल्यू को प्रिंट करवाना है। अब आप बोलोगे कि एक से सौ तक शायद आप प्रिंट स्टेटमेंट लिख के भी कर डालो, पर उसमें भी बहुत टाइम लगेगा। पर अगर मैं आपको बोलूँ कि आपको एक से लेकर एक हज़ार तक या फिर एक लाख तक, ओके, तो उतने तक आपको क्या करना है, उसको वैल्यू प्रिंट करवानी है, तब आप ये चीज़ नहीं कर पाओगे। ओके, तो उस टाइम हम किसका यूज़ करेंगे, फॉर लूप्स का यूज़ करेंगे। ओके, मीन्स के लूपिंग का यूज़ करेंगे हम। तो फॉर आई इन रेंज, अब क्या करना है आपको, अब यहाँ पे आपको क्या करना है कि वैल्यू डालनी है। अब कौन सी वैल्यू डालनी है, तो जहाँ तक आपको क्या करवाना है, प्रिंट करवाना है। ओके, क्या करवाना है, प्रिंट करवाना है। तो इसमें मैं अब क्या लिखूंगा, प्रिंट आई। अब जब मैं इस चीज़ को प्रिंट करवाऊंगा तो ये क्या करेगा, तो ज़ीरो से लेकर 99 तक क्या कर देगा, ये प्रिंट कर देगा। ये चीज़ हमेशा याद रखना कि आप जब भी रेंज फंक्शन, ये रेंज क्या है तो एक फंक्शन है, रेंज क्या है तो ये एक फंक्शन है कि जिसमें आपने 100 वैल्यूज दी तो वो क्या करेगा, ज़ीरो से लेकर 100 तक प्रिंट नहीं करेगा, वो ज़ीरो से लेकर 99 तक प्रिंट करेगा। और अगर आप 100 तक प्रिंट करवाना चाहते हैं तो आपको 101 वैल्यू देनी पड़ेगी, तब आप, तब वो क्या करेगा, 100 तक प्रिंट करेगा। ओके, तो इस चीज़ में यही है। अब ये रेंज जो फंक्शन है जो हमने दूसरा इंक्लूड किया है इसके अंदर, तो ये क्या करता है, तो इस चीज़ को देख लो आप। तो इसके अंदर थ्री पोजीशंस होती है, जैसे कि हम स्ट्रिंग स्लाइसिंग के अंदर यूज़ करते थे, जैसे कि इसमें ज़ीरो कॉमा, अब इसमें ये क्या चीज़ दिखा रहा है, ये चीज़ आपकी स्टार्टिंग इंडेक्स दिखा रही है, स्टार्टिंग वैल्यू दिखा रही है। स्टार्टिंग इंडेक्स मानो या फिर स्टार्टिंग वैल्यू मानो, जो भी मानो वही चीज़ आपको दिखा रही है। अब इसको भी जब मैं प्रिंट करूंगा तो वो सेम वैल्यू मुझे रिटर्न करके देगा कि जो पहले आ रही थी। ओके, अब यहाँ पे एक चीज़ देखो कि मैंने क्या किया, यहाँ पे टू कर दिया। ओके, तीसरी वैल्यू दे दी, जैसे हम स्ट्रिंग स्लाइसिंग के अंदर देते थे। तो अब मैं जब इसको प्रिंट करूंगा तो ये क्या करेगा, तो ये दो दो स्टेप क्या कर लेगा, जंप ले लेगा। ये देखिए two four six eight ten twelve fourteen sixteen eighteen twenty. Okay, तो ये इससे लेकर हंड्रेड तक उसने क्या कर दिया, टू टू स्टेप्स को क्या कर दिया, जंप कर दिया। ओके, तो हमने ऑलरेडी ये कॉन्सेप्ट स्ट्रिंग स्लाइसिंग में पढ़ा था कि जैसे स्टार्ट इंडेक्स, फिर एंड इंडेक्स, और फिर ये क्या है उसके स्टेप्स। ओके, पर उसी में भी ऐसा ही था कि जब आप कोई वैल्यू लिखते हो, जैसे हंड्रेड वैल्यू लिखी तो वो नाइन्टी नाइन तक ही प्रिंट करेगा, और इसमें हमें क्या लिखना पड़ रहा है, वन ज़ीरो वन लिखना पड़ रहा है हंड्रेड तक प्रिंट करवाने के लिए। ओके, तो आप रेंज फंक्शंस के बारे में समझ गए ना। ओके, तो यही चीज़ थी फॉर लूप के अंदर कि फॉर लूप दो चीज़ के लिए काम आती है, एक वेरिएबल से वैल्यूज़ निकलवाने के लिए और आपको कोई वैल्यू कंटिन्यूसली प्रिंट करनी है उसके लिए। ओके, अब दूसरी चीज़ इसमें भी और भी है कि हम कोई अगर डेटा स्ट्रक्चर्स का यूज़ करते हैं, ये चीज़ आगे पढ़ेंगे, बट मैं आपको एक एग्जांपल दिखाता हूँ कि भाई ये क्या है, तो एक लिस्ट है। ओके, ये क्या है, तो ये एक लिस्ट है। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ कि भाई एप्पल, ओके, फिर यहाँ पे लिखता हूँ मैं बनाना, ओके, और फिर मैंगो। ओके, ये चीज़ मैंने यहाँ पे लिखी। अब इसको मुझे वन बाय वन एक्सेस करना है तो मैं इसके अंदर फॉर लूप का यूज़ करूँगा इन ए और उसके अंदर मैं प्रिंट करूँगा। ओके आई मैंने आपको दिखाया था कि ये वेरिएबल के अंदर से हमें वैल्यू लेनी है तो इस वेरिएबल को यहाँ पे लिखना है और उसके बाद आई को लिखना है, जिसकी वजह से ए की one by one value I के अंदर आ जाएगी और आई हमें प्रिंट करना है। ओके, अब इस चीज़ को हम प्रिंट करेंगे तो क्या होगा, तो वन बाय वन हमें सारी वैल्यू इसकी मिल जाएगी। ओके, तो ऐसे ही अगर ये तीन वैल्यू है, हमने लिस्ट के अंदर अभी थोड़ी तीन वैल्यू ली है, बट हम आगे जब एडवांस कॉन्सेप्ट करते हैं, जैसे वेब स्क्रैपिंग करते हैं, एपीआई, एपीआई को एक्सेस करते हैं, ओके, तो ऐसी चीज़ होती है तब वहाँ पे ह्यूज अमाउंट ऑफ डेटा होता है। ओके, तो उसको हमें क्या करने के लिए वन बाय वन उस चीज़ को इस अंदर से निकालने के लिए हम फॉर लूप का यूज़ करते हैं कि जिसकी वजह से हमें बहुत फास्ट और one by one separately value हमें क्या करे मिल जाए। ओके, तो इसी चीज़ के लिए हम फॉर लूप्स का यूज़ करते हैं और ये हमारे कंटिन्यूस जो कंप्यूटेशन है उसको भी क्या कर देता है, इजी बना देता है। ओके, तो यही था फॉर लूप के बारे में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। ओके, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।